वही लोगसबार चुनावों के रुजान को लेकर ये बड़ा अपडेट सामने आ रहा है करनाटक की 27 सीटों के रुजान सामने आ गए है वही करनाटक में BJP 15 सीटों पर आगे नजर आ रही है ये बड़ी खबर सामने आ रही है वही कॉंग्रस की बात कर लेते हैं तो आठ सीटों पर कॉंग्रस आगे चल रही है तो वही 15 सीटों पर BJP बढ़त के साथ आगे है वही MP की चिंद्वाडा सीट की बात कर ले तो कॉंग्रस की नकुलनाथ इस वक्त पीछे चल रहे है 5000 वोटों से नकुलनाथ इस वक्त पीछे हैं बस्तर से कवासी लखमा इस वक्त आगे नज़र आ रहे हैं वहीं मंडिर से बीजिपी की कंगना रनौत इस वक्त आगे चल रही है ये बढ़िया अपडेट इस वक्त लोगसभा चुनाफ को लेकर आपको बता रहे हैं गांधी नगर लोगसभा सीट से अमिच रहा इस वक्त आगे है ये बड़ी वर रहम जानकारी सीधी बाला घाट और मुरेना में इस वक्त कॉंग्रिस आगे नज़र आ रही है जो सीधा मुकाबला एंडी और इंडिया के बीच में देखा जा रहा है वो कापी दिल्चास पोता जा रहा है कॉंग्रिस की बढ़त देखने को मिल रही है करनाटक के जो रुझान है वो सामने आ चुके है करनाटक में बीजेपी 15 सीटों पर आगे नज़र आ रही है वहीं कॉंग्रिस भी 8 सीटों पर आगे चल रही है यह बड़ा अपडेट आपको बता रहे है लोकसबार चुनाफ को लेकर जो रुझान है वो सामने आ चुके है छिंदवारा से कॉंग्रिस के नकुलनाथ इस वक्त चल रहे है यहाँ पर कमलनाथ की प्रतिस्ठा दाओ लगती हुई नज़र आ रही है क्योंकि 5000 वोटों से यह जो अंतर है यह देखने को मिल रहा है और चिंदवारा सीट काफी एहम मानी जाती है वहीं UP की अमेठी सीट की अगर बात कर ले तो केंद्रिय मंत्री स्मिती इरानी ने यहाँ से राहुल गांधी को शिकस्त दीखी 2019 में जिसके बाद आज अगर बात कर ले तो आज वहाँ से पीछे चल वही है वहीं मंडी से BJP की उमीद्वार, कंगना, रनो और कई हजार वोट से इस वक्त आगे नज़र आवी है वहीं गांधी नगर लोगसभा सीट की बात कर ले तो अमिट शहा आगे नज़र आ रहे है ये बड़ा अपडेट आपको बता रहे है सीधी, बाला घाट और मुरेना में कॉंग्रेस इस वक्त आगे है बता दे अगर 2019 के लोगसभा चुनाव की बात कर ले तो वहाँ पर भी लगातार जो एंडिये को बढ़त मिलती हुई नज़र आई थी जिसके बाद आज इंडिया और एंडिये के बीच में ये सीधा मुकाबला देखने को मिलगा करनाटक में बीजेपी 15 सीटों पर इस वक्त आगे नज़र आ रही है लगातार ये अपडेट आपको बता रहे है एंडिये में आप देख सकते हैं कि 255 सीटों की ये बढ़त नज़र आ रही है वहीं इंडिया लाइंस के खाते में 240 सीटे जाते हुई नज़र आ रही है और अन्य के खाते में इस वक्त आप देख सकते हैं कि 24 सीटों का जो आक्रा है वो देखने को मिल रहा है वही 5,000 वोटों से इस वक्त छिंद्वारा सीट से नकुल नात पीछे चल रहे हैं अम एठी लोग सभा सीट की बात करें तो केंद्रिय मंत्री इसमृती इरानी की भी जो साख है वो दाव पर लगती हुई नजर आ रही है बस्तर से एक अवासी लख्मा इस वक्त आगे हैं कही न कहीं ये जो अंतराल है वो एग्जिट पोल के नतीजों में और रुझानों में देखने को मिल रहा है क्योंकि एग्जिट पोल में अंडिये को लगतार बढ़त मिलती हुई नजर आ रही थी जिसके बाद अब जो आज रुझान सामने आ रहे हैं इसमें जो एंडिये है और इंडिया अलाइंस के बीच में ये कड़ी टक्कर देखने को मिल रही है क्योंक कहीं वो बीजेपी के पक्ष में भी नजर आ रहे है क्योंकि करनाटक में 15 सीटों पर इस वक्त बीजेपी आगे जाते हुई नजर आ रही है वहीं 8 सीटों पर कॉंग्रिस को भी बढ़त मिल रही है और इंडिये के खाते में 250 सीट जाते हुई नजर आ रही है तो इंडिया लाइंस के खाते विए 245 तो साफतोर पर आप टीवी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि एंडी और इंडी अलाइंस के बीच में ये कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है कहीं न कहीं जो एक्जिट पोल के नतीजे सामने आये थे उसमें भी ये बड़ा अंतराल हो सकता है क् अमेटी सीट पर ही आप देख लीजे केंद्रिय मंत्री स्मिती रानी चुनावी मैदान में हैं 2019 में काफी अंतराल के वोटों से उन्होंने राहूल गांधी को शिकस दीती जिसके बाद आज अमेटी पर भी उनकी साख दाव पर लगती हुई नज़रा रही है वहीं मंडी स इसको बढ़त मिलती हुई नज़रा रही है जो राहूल गांधी की सीट है वाइनाट लोकसभासी वहाँ इस वक्त राहूल गांधी 18,000 वोटों से आगे चल रहे हैं वहीं रुजहानों से शेयर मार्केट में भी गिरावट देखने को मिल रही है बतादे कि एक्जिट पोल आने के बाद जो शेयर बाजार था उसमें उझाल देखने को मिला था और अब जो रुजहान सामने आ रहे हैं कहीं न कहीं शेयर मार्केट भी डाउन होती हुई नज़रा रही है करनाटक की 27 सीटों के रुजहान सामने आ चुके हैं बीजेपी 15 सीटों पर आगे हैं तो वह अगर जिक्र कर ले तो आठ सीटों पर कॉंग्रेस की बढ़ात देखने को मिल रही है लगातार जो है वो एंडी और इंडिया के बीच का ये उलट फेर देखने को मिल रहा है लगातार जो आक्रे हैं उनमें भी परिवर्तन हो रहा है देखिए इंडी के खाते में 255 सीटे जाते हुई नज़र आ रही है तो वहीं कड़ी टक्कर में जिस तरीके से इंडिय अलायंस को आप देख रहे हैं 250 सीटे उनके खाते में जाते हुई नज़र आ रही है और अन्य के खाते में ये 24 सीटे हैं बड़े-बड़े केंद्रिय मंत्री ऐसे थे जिन पर बीजेपी ने जाओ खेला था फिर चाहे वो अमेठी लोगसभा सीट की बात कर ले खुद केंद्रिय मंत्री स्मिती इरानी वहां चुनावी मैदान में हैं इससे पहले कि अगर लोगसभा चुनावों की बात कर ले तो वहां से एक कॉंग्रेस के नेता राहुल गांधी को वो हराती हुई नजर आई थी और आज कहीं न कहीं अमेठी में जो उलट फेर देखने को मिल रहा है वो भी काफी एहम हो सकता है क्योंकि स्मिती इरानी वहां से पीछे चल रही है वहीं कॉंग्रेस ने भी कई सीटों पर अपनी बढ़त बनाई हुई है वाइनाट से राहुल गांधी बहुमत मिलता नजर आएगा वहीं श्रेयर बजार अब दो हजार अंकों से गिरता हुआ नजर आ रहा है वीडी शर्मा की अगर बात कर ले तो वो 64,000 वोटों से इस वक्त आगे हैं ये बड़ा अपडेट लगातार रुजहानों को लेकर आपको लोगसभा चुनाफ से जो शुरुवाती रुजहान है वो सामने आने लगे हैं और कहीं न कहीं आप देख सकते हैं कि एंटी और इंटी अलाइस के बीच का जो मुकाबला है वो काफी दिल्चस्थ होता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि यूपी में भी ये बड़ा उलट फेर देखने को मिल रहा है अगर एंपी की जिन्दवारा सीट की बात कर ले तो वो हमेशा से कॉंग्रिस का गड़ रही है वहां से कमलनाथ खुझ चुनावी मैदान में उतरते थे और इस बार उन्होंने अपने बेटे नकुलनाथ को चुनावी मैदान में उतारा और वो वहां से इस वक्त पीछे च सिंग को शिकस देती हुई नजर आ रही है वही गांधी नगर लोगसभा सीट से अमिच्छा चुनावी मैदान में है और बढ़त के साथ आगे बढ़ रहे हैं सीधी बाला घाट में इस वक्त कॉंग्रेस आगे नजर आ रही है वही करनाटक की लोगसभा सीटों की बात कर तो बीजेपी और कॉंग्रेस में ये कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है और रुजानों के आने के बाद से ही शेयर मार्केट में भी ये बड़ी गिरावट बतादे कि शेयर बाजार दो हजार अंकों से गिरता हुआ नजर आ रहा है ये बड़ा अपडेट आपको बत आ रहे हैं वहीं वीडी शर्मा की अगर बात कर ले तो 64,000 वोटों से वो इस वक्त आगे नजर आ रहे हैं मध्यप्रदेश की सभी सीटों पर इस वक्त बीजेपी आगे है बतादे कि 29 लोग सभा सीटे मध्यप्रदेश की हैं जहां पर बीजेपी के पक्ष में रुजान सामने आ रहे हैं करनाटक की बात कर ले तो 27 लोग सभा सीटे हैं जहां पर बीजेपी के पक्ष में रुजान आए है 15 सीटों पर इस वक्ष बीजेपी आगे चल रही है तो वहीं कॉंग्रेस भी 8 सीटों पर आगे चलती हुई नज़र आ रही है यह आकड़ा आप लगातार देख सकते हैं के खाते में जा रही है वहीं इंडिया में इस भार बढ़त देखने को मिल रही है आप देख सकते हैं कि 201 seat इंडी आलायंस के खाते में जाती हुई नज़र आ रही हैं कई लोग सभा सीटों पर बीजेपी इस वक्ष बीची अगे नज़र आ रही हैं तो वहीं Personal and BRGP के पहुमत मिलता हुआ नजर आएगा लेकिन जो अभी की इस्थिती है उसमें काफी उलट फिर देखने को मिल रहा है क्योंकि इंडी अलाइंस को बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है लगातार जो सेंद्मारी की कोशिच थी वो बीजेपी की ओर से भी की जारी थी और कॉंग्र की ओर से भी चुनावी मैदान में जिस तरीके से प्रत्याशियों का चयंग किया गया था उसके नतीजे आज आज आप देख सकते हैं कि इंडी अलाइंस को बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है एक लाक नो हजार वोटों से इस वक्त शंकर लालवानी आगे चल रहे है ये बड़ा अपडेट आपको बता रहे हैं लगतार करनाटक के 27 सीटों का रुजान सामने आ गया है वही 15 लोगसभा सीटों पर बीजेपी आगे है तो 8 लोगसभा सीटों पर कॉंग्रेस बढ़त बनाते हुए नजर आ रही है लगतार ये अपडेट हम आपसे साजा कर रहे है लोगसभा चुनाव को लेकर जहां कॉंग्रेस आठ सीटों पर करनाटक की इस वक्त आगे चलती हुई नजर आ रही है चिंदवाडा लोगसभा सीट की बात कर ले तो कॉंग्रेस के उमीदवार नकुलनाथ जो की कमलनाथ के बेटे हैं वो पीछे चल रहे हैं 16,000 वोटों क इस वक्त पीछे चल रही है बस्तर से 80 लखमा इस वक्त आगे है ये लोगसभा चुनावों के रुजान जो सामने आ रहे हैं इसने इस्तिती को पलट कर लग दिया है हिमाचल की मंडी सीट की बात कर ले तो बीजेपी की कंग्रा रनौत इस वक्त आगे जाते हुई नजर आ रही है वह सेधी और बालगाट सीट पर कॉंग्रेस आगे है वाइनार जो राहूल गांधी का लोगसभा शेत्र है वहां 18,000 वोटों से राहूल गांधी ने बढ़त बनाई है और मध्य प्रदेश की 29 लोगसभा सीटे हैं और जो रुजान सामने आया है वो बीजेपी के प लगातार गोटों से आगे इस वक्त श्रंकर लालवानी नज़र आ रहे हैं मध्य प्रदेश में पूरी तरीके से बीजेपी को बढ़त मिलती हुई नज़र आ रही है वही चतिसगर की राजनन्द गाव और विलासपूर में इस वक्त कॉंग्रेस आगे है पतादे की राज लगातार गोटों से इस वक्त भुपेश भगेल की किस्मत दाव पर है और लगतार इचतिसगर की 11 लोग सबा सीटे है जो आपर कॉंग्रिस को बढ़त मिलती हुई नज़र आ रही है यह बड़ा अपडेट सामने आ रहा है जहां एक ओल मध्यप्रदेश के आपाकड़े द ज़र आ रही है जो आकड़े है उसमें लगातार आप पर विवर्तन देख सकते हैं एंडिये के खाते में 270 सीटे जाती हुई नज़र आ रही है इंडिये अलायस पर नज़र डाले तो 2500 की करीब यह सीट है जो इंडिये अलायस के खाते में नज़र आ रही है और वहियानिये के खाते में 23 सीटे जाती हुई देखी जा सकती है लगतारी आकड़ा देख रहे हैं उत्रकंड की बात कर ले तो बीजेपी के खाते में 3 सीटे जाती हुई नज़र आ रही है ये आकड़ा लगतार बदलता जा रहा है और उलट फेर जो है वो देखने को मिल रहा है क्योंकि ए प्रियास लगाय जा रहे थे कि यूपी में बीजेपी को बढ़त मिलेगी लेकिन सपा वहां से आगे अजाती हुई नज़र आ रही है और बीजेपी भी इस बार सपा के साथ गडबंधन में चुनाव नहीं लड़ रही है तो कई सीटों पर जो मुकाबला है वो त्विकोनिय होता हुआ नज़र आ रहा है 2019 के अगर आकड़ों की बात कर ले तो सपा और बसपा एक साथ चुनाव लड़ती हुई नज़र आई थी तब भी वो बीजेपी के एक किले को पते नहीं कर पाई थी और इस बार जिस तरीके से कॉंग्वेस और सपा का गडबंधन जो देखने को मिल रहा है लगतार उलट फेर हो रहा है क्योंकि यूपी का जो लोगसभा शेत्र है वो काफी एहम माना जाता है क्योंकि दिल्ली का रास्ता कही न कहीं यूपी से होता हुआ जाता है क्योंकि कुल 80 सीटे लोगसभा की सिर्फ यूपी से सामने आती है और वहाँ पर आपको दिखा रहे हैं आप हमारी टीवी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कई राज्यों के जो लोकसभा के रुजान थे वो सामने आ गए हैं और कई राज्यों में बीजेपी को बढ़त मिल रही है जैसे कि करनातक में आप देख सकते हैं कि बीजेपी 15 सीटों पर इस वक्त रहा है कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच में तो साफतोर पर माना जा सकता है कि जो एंपी के रुजान सामने आ रहे हैं वो बीजेपी के पक्ष में देखे जा सकते हैं देखे जो आक्रा है वो बदलता हुआ नजर आ रहा है एंडिये के खाते में 280 सीटे जाती हुई नज यह जो पहले रुजहान हम आपको बता रहे हैं इसमें इस्तिती अभी साफ नहीं हो सकती है लेकिन एंडी और इंडी अलाइंस के बीच में जो मुकाबला है वो कापी एहम माना जा रहा है अभी यह जो आकला सामने आ रहा है यह बदल सकता है क्योंकि लगातार जो मतगड़न है वो शुरू हो चुकी है और साथी अगर मतगड़ना अस्थलों की बात कर ले तो सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किये गए हैं और आज बड़े-बड़े केंड़िये मंत्वियों की किसमत भी दाव पर लगी है साथ चवड़ों में लोकसभा चुनावों के मतदान होते हुए नजर आए थे और आज वो घड़ी आ गई है जो इस्थिती आप देख रहे हैं ये माना जा सकता है कि आज अब ये फैसला होने वाला है कुछी समय बाद ये इस्थिती भी साफ होते हुई नजर आएगी कि आखे वे किसके खाते में कितनी सीटे जाते हुई नजर आ हैं वही अगर बात करें MP की तो 29 लोग सबा सीटों पर बीजेपी को बढ़त मिल गई है चतिसगर में 8 लोग सबा सीटों पर इस वक्त बीजेपी आगे है वही करनाटक में भी 15 लोग सबा सीटों पर बीजेपी को बढ़त मिलती हुई नजर आ रहे हैं वही चतिसगर की बस आगे है राजनन्द गाउ सीट पर इस बार पूर्व मुख्यमंत्वी बुपेश बगेल कॉंग्रिस की ओर से चुनाव लड़ रहे थे और कहीं न कहीं उनकी साख भी दाव पर लगी थी और जो अंतराल देखा जा रहा है वो भी वोटों कई हजार वोटों से आगे चल रहे ह रायपूर से बिजमोहन अगरवाल आगे चल रहे हैं बतादे कि जो दस हजार वोट का जो अंतराल है वो देखने को मिल रहा है लगतार कॉंग्रिस को भी बड़त मिल रही है वही करनाटक की बात कर ले तो बीजेपी 15 सीटों पर आगे चल रही है जो आकड़ा रहे है वो आप देख सकते हैं करनाटक में और जारखन में 14 में से दो सीटों का जो रुजान सामने आया है वो बीजेपी के पक्ष में आता हुआ नजर आ रहा है लगतार जो आकड़ा है वो आप देख वह देखिए एंडिये 294 सीटों पर जाती हुई नजर आ रही है हिमाचल प्रद यह आकड़ा है मतदान प्रतीशत का जो आकड़ा था उसके हिसाब से यह माना जा रहा था कि कहीं न कहीं जो एक्जिट पोल का आकड़ा सामने आया है जो मतदान प्रतीशत का आकड़ा आया है उसमें एंडिये को बढ़त मिल सकती है लेकिन अभी की जो इस्थिती है जिस 298 सीटे जा रही हैं तो वहीं इंडिया 211 सीट पर नजर आ रही है और अन्य के खाते में 24 सीटे हैं लगातार 36 गड़ की बात करें तो 11 लोग सभा सीटे हैं जहाँ पर एक समय था जब कॉंग्रेस का कबजा होता था और इस वक्त 36 गड़ में बीजेपी की विधान सभा में सर बीजेपी की सरकार है और उसका पाइदा कहीं न कहीं बीजेपी को इस बार देखने को मिलगा है क्योंकि 29 लोग सभा सीटों का जो रुझांस सामने आया है वो बीजेपी के पक्ष में आते हुए नजर आ रहा है रायपूर सीट की बात कर ले तो ब्रिजमोहन वहां से 10,000 से इस वक्त आगे चल रहे हैं इन दौर में नोटा को 18,134 जो वोट ते वो मिलते हुए नजर आये हैं यह जो आक्रा आपको बता रहे हैं लगातार इसमें परिवर्तन देखने को भी मिल रहा है तो वहीं सबसे होट सीट वारनसी की अगर बात कर ले तो पीम नरेंद मोधी वहां से आगे चल रहे हैं और चिंद्वारा की सीट की बात करें तो 16,000 वोटों से नकुलनात इस वक्त पीछे हैं अमेठी से केंद्री अमत्री स्मिति इरानी भी पीछे चल रहे हैं यह बड़ा अपडेट आपको बता रहे हैं यह कुछ होट सीट से जहां के रुजान साम ने आ गहे हैं मंडी से बीज़िपी की कमनर अनौत इस वक्त आगे चल रही हैं गांधी नगर से अमिच्छा इस बाबढ़ात के साथ आगे चल रहे हैं वहीं अगर गुजरात की बात कर ले तो कहीं न कहीं वहाँ स्थिती साफ है कि BJP को बढ़त मिलती हुई नज़रा रही है वहीं 36 गड़ की 3 सीटों पर इस वक्त कॉंग्वेस आगे है और राहूल गांधी के गड़ वाइनाट की अगर बात कर ले तो 18,000 वोटों से राहूल गांधी इस वक्त आगे चल रहे है और मध्य प्रदेश के 29 लोग सभाग सीटों पर यानि कि सभी सीटों पर BJP को बढ़त मिलती हुई नज़रा रही है खजुराओं से वीडी शॉलमा एक लाख वोटों से इस वक्त आगे है ये बड़ा अपडेट सामने आ रहा है राश्रंद्राओं से कॉंग्वेस के भुपेश बगेल इस वक्त आगे है और ये वोटों में भी बड़ा अंतराल देशने को मिलगा है